हेलो एवरीवन, सभी का स्वागत है हमारे चैनल AD'S GK MANTRA पर। तो आज हम लोग करेंगे बहुत एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के ऊपर। तो टॉपिक क्या है आज का? आज का टॉपिक है books and authors 2022, ठीक है। ये current affairs 2022 का टॉपिक है एंड बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, ठीक है। एग्जाम में ज़रूर पूछे जाते हैं, ssc में एंड रेलवे में बहुत ज़्यादा पूछे, ठीक है, आरआरबी। एंड ये सितंबर का 2020 का टूर का पूरा अपडेट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए तो देख लेते हैं क्या क्या books and authors आज के सेशन में लिए गए। तो स्टार्ट करते हैं, पहला क्वेश्चन क्या है देख लेते हैं। चलिए, तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, who has authored a biography of Attorney General of India Soli Sorabjee Life and Times. तो ये बुक किसने लिखा है, तो किसने ऑथर किया है, तो ये होगा अभिनव चंद्रचूड़, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या होगा, क्वेश्चन नंबर 2 क्या है, who has written a book titled The Boy Who Wrote a Constitution, very important है ये, ठीक है। तो ये बुक किसने लिखा है, तो ये लिखा है राजेश तलवार जी ने, okay, important exam point of view से, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, question number 3, who has written a book titled The Saga of Two Horns, very very important है ये, ठीक है। तो किसने लिखा है इस बुक को, तो इस बुक को लिखा है सुधा मूर्ति जी ने, ओके। चलिए नेक्स्ट क्या होगा, क्वेश्चन नंबर 4 क्या है, क्वेश्चन नंबर 4 है, who recently released a Telugu book, title क्या है, गांधी टोपी गवर्नर, ठीक है। तो गांधी टोपी गवर्नर इस बुक को किसने रिलीज किया है, तो ये रिलीज किया एम वेंकैया नायडू जी ने, दो हमारे प्रीवियस कौन थे, वाइस प्रेसिडेंट थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या होगा, क्वेश्चन नंबर 5 क्या होगा, the governor of which state has been unveiled a book title क्या है, द मैकमोहन लाइन, ठीक है। तो इस बुक को किसने, किसने अनवेल किया है, तो ये होगा हिमाचल प्रदेश के गवर्नर। कहाँ के गवर्नर होगा, हिमाचल प्रदेश के गवर्नर होगा। एंड उनका नाम क्या है, उनका नाम है राजेंद्र अर्लेकर, ठीक है, राजेंद्र अर्लेकर। चलिए नेक्स्ट क्या होगा, question number 6, chief minister of which state has released a book title lockdown lyrics, ठीक है। कौन सा, कौन सा स्टेट का चीफ मिनिस्टर होगा, तो ये होगा उड़ीसा का चीफ मिनिस्टर। तो उड़ीसा का चीफ मिनिस्टर कौन है, तो वो होगा नवीन पटनायक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 7 क्या होगा, क्वेश्चन नंबर 7 बोल रहा है कि who has, has written a book title Dilip Kumar in shadow of a legend, ठीक है। तो इस बुक को किसने लिखा है, तो ये लिखा है ये फैजल फारूकी ने इस बुक को लिखा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 8 नंबर क्या होगा, was recently released a book title Modi at the rate 20 dreams meeting क्या है? डिलीवरी, ठीक है। तो ये किसने इस बुक को किसने रिलीज़ किया है? तो ये बुक को भी रिलीज़ किया एम वेंकैया नायडू जी ने, ठीक है। किसने होगा? एम वेंकैया नायडू जी ने इसको रिलीज़ किया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 क्या होगा? Who has written a book titled How to Prevent the Next Pandemic? Very very important बोल देते हैं एग्जाम में जरूरी आएगा, ठीक है। तो किसने लिखा है इस बुक को? तो इस बुक को लिखा है बिल गेट्स ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 10 क्या होगा? Who has written a book titled Sunrise over Ayodhya, Nationhood in Our Times, ठीक है। तो इस बुक को किसने लिखा है? तो ये लिखा है सलमान खुर्शीद ने लिखा है इसको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 11 क्या होगा? A book titled The Modi Gambit, Decoding Modi 2.0 was written by whom? तो किसने लिखा है इस बुक को? इस बुक को लिखा है संजय वर्मा जी ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 12 नंबर क्या होगा? Who has written a book titled Bose, The Untold Story of an Inconvenient Nationalist, ठीक है। तो इस बुक को किसने लिखा है? तो इस बुक को लिखा है चंद्र, चंद्रचूर घोष ने इस बुक को लिखा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 13 नंबर क्या होगा? Who has written a book titled Golden Boy Neeraj Chopra, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस बुक को किसने लिखा है? नवदीप सिंह गिल ने इस बुक को लिखा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 14 नंबर क्या होगा? Who has written a book titled Pride, Prejudice and Punditry, ठीक है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये भी बुक, ठीक है। इस बुक भी एग्जाम में पूछा जाएगा। तो कौन लिखा है इस बुक को? इस बुक को लिखा है शशि थरूर जी ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या होगा? 15 नंबर क्या होगा? Who has written a book, क्या नाम है इसका? नाम है पब्लिक सर्विस एथिक्स, ठीक है। इस बुक को किसने लिखा है? तो इस बुक को लिखा है प्रभात कुमार ने, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 16 नंबर क्या होगा? Who has written a book titled Writing for My Life, very important book है ये, ठीक है। इस बुक को किसने लिखा है? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। क्या ये रस्किन बॉन्ड का बुक है, एंड रस्किन बॉन्ड का हर एक बुक एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक है। तो ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लिस्ट में आता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? 17 number, who has written a book title, क्या टाइटल है उसका? How China see India and the world, ठीक है। तो इस बुक को किसने लिखा है? तो ये होगा सैम सरन ने इस बुक को लिखा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 18 नंबर क्या होगा? Who has written a book title a little book of India celebrating 75 years of independence, very important ये है, ये बुक भी वेरी इंपॉर्टेंट। तो किसने लिखा है इस बुक को? इस बुक को भी लिखा है रस्किन बॉन्ड ने, ठीक है। रस्किन बॉन्ड का हर एक बुक बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। चलिए 19 नंबर क्वेश्चन क्या है? A book title Atal Bihari Vajpayee was written by whom, तो किसने लिखा है? तो ये लिखा है सागरिका घोष जी ने, ठीक है। चलिए 20 नंबर क्या होगा? Who has written and launched a pictorial comic book, title क्या है? The Indian Women's Unsung Heroes, ठीक है। तो ये बुक किसने लिखा है? तो ये किसने लॉन्च किया है पिक्टोरियल कॉमिक बुक? तो ये लॉन्च किया है मीनाक्षी लेखी जी ने, ठीक है। ये भी वेरी इंपॉर्टेंट है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा?
क्वेश्चन नंबर 21 क्या बोल रहा है? Who has won Women's Prize for Fiction 2022 for a novel The Book of Forms and Emptiness, ठीक है, तो ये किसका होगा? तो ये होगा रूथ उजेकी का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या होगा? 22 नंबर क्या होगा? A book title the ten million dollar dream, ठीक है, वाज रिटन बाय होम। तो किसने लिखा है इस बुक को? तो इस बुक को लिखा है सुभाष गर्ग ने। किसने लिखा है? सुभाष गर्ग होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या होगा? 23 number, who has written a book title Leaders, Politicians, Citizens, 50 Figures Who Influence India's Politics, ठीक है, तो ये किसका होगा? तो ये रशीद किदवाई का बुक है, ओके, ये भी इंपॉर्टेंट के लिस्ट में आता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 24 नंबर क्या होगा? Was written a book title Hitler and India, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ये किसका होगा? तो ये होगा वैभव पुरंदर का बुक है ये, ठीक है। क्या है? Hitler and India. Next question 25 क्या होगा? Who has written a book title Gautam Adani, the man who changed India, तो ये किसने लिखा है बुक को? ये होगा आर एन भास्कर जी ने इस बुक को लिखा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 26 नंबर क्या होगा? Who has written a book title Crunch Time, Narendra Modi's National Security Crisis, ठीक है, तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, ठीक है। चलिए, तो इस बुक को किसने लिखा है? तो इस बुक को लिखा है श्री राम चावलिया ने लिखा है, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट के लिस्ट में आता है ये बुक, ठीक है। चलिए 27 नंबर क्या होगा? The book, a book title Gandhi's book title क्या नाम है? गांधीज असासिन, ठीक है, the making of the Nathuram Godse and his idea of India was written by whom, ठीक है, तो किसने लिखा है इस बुक को? ये भी बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, पहले ही बोल देते हैं एग्जाम के लिए। तो कौन लिखा है इस बुक को? ये होगा धीरेन्द्र झा का इस बुक है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 28 नंबर क्या होगा? Who has launched a book title Swadhinata Sangram Na Surviro, ये भी इंपॉर्टेंट बुक है, ठीक है। तो ये किसने लॉन्च किया है इस बुक को? इस बुक को भी लॉन्च किया है मीनाक्षी लेखी जी ने, ठीक है। मीनाक्षी लेखी जी का बुक भी बहुत एग्जाम में पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए 29 नंबर क्या होगा? A book title Indomitable Working Women's Notes on Life, Work, Leadership was written on which personality, ठीक है, तो कौन किसके पर्सनालिटी के ऊपर लिखा गया है? तो ये होगा अरुंधति भट्टाचार्य, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 30 क्या होगा? Who has written a book title Queen of Fire, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो किसने लिखा है? तो ये होगा देविका, किसने लिखा है? देविका रंगाचार्य ने इस बुक को लिखा है, ठीक है। चलिए 31 नंबर क्या होगा? A book title Raj Kapoor the master at at art work, ठीक है, Raj Kapoor the master at work was written by whom, तो कि किसने लिखा है इस बुक को? तो ये होगा राहुल रवायल के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 32 नंबर क्या होगा?
A book title India that is Bharat coloniality civilization, ठीक है, एंड क्या constitution who was written by whom, ठीक है। तो क्या है book? India that is Bharat coloniality civilization civilization and constitution was written by whom, तो किसने लिखा है? तो ये होगा एस जे सई किशोर जी ने लिखा है, ठीक है, जे सई किशोर जी ने लिखा है इसको। चलिए 33 नंबर क्या होगा? Who was written a book title the legend of Birsa Munda, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इस बुक को किसने लिखा है? ये तुहिन ए सेना एंड अंकिता वर्मा जी ने लिखा है, ठीक है। चलिए 34 नंबर क्या होगा? A book title India Africa relation changing horizon was written by whom, तो ये किसने लिखा है? ये भी इंपॉर्टेंट बुक है, तो कौन होगा? ये होगा राजीव भाटिया, ठीक है। चलिए 35 नंबर क्या होगा? Who has written a book title Watershed how we destroyed India's water and how we can save it, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये किसने लिखा है इस बुक को? तो इस बुक को लिखा है मृदुला रमेश ने, ठीक है। किसने लिखा है? मृदुला रमेश ने लिखा है, ठीक है। नेक्स्ट क्या होगा? 36 नंबर क्वेश्चन क्या है? Who has written a book fearless governance, very important ये। तो ये किस किसने लिखा है? डॉक्टर किरण बेदी जी ने लिखा है, ठीक है। चलिए next question, question number 37 क्या होगा? Who has written a book title, क्या टाइटल है इसका? India's ancient legacy of wellness, ठीक है। तो ये किसने लिखा है? तो ये लिखा है रेखा चौधरी ने। क्या होगा? कौन होगा? रेखा चौधरी होगा, ओके। 38 नंबर क्या होगा? Who has written a book on West Bengal CM title as Mamata beyond 2021, तो ये किसने लिखा है? तो ये होगा जयंत घोषाल ने इस बुक को लिखा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 39 नंबर क्या होगा? Who release a book title the Midway Battle Modi's roller coaster second term, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ये बुक किसने किसने रिलीज किया? तो ये होगा एम वेंकैया नायडू जी ने इसको रिलीज किया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन 40 नंबर क्या होगा? Who has won the International Booker Prize for book क्या होगा? ये टॉम्ब ऑफ सैंड, ठीक है, जो ट्रांसलेशन है। तो ये किसने लिखा है? तो ये होगा, किसका होगा? ये गीतांजलि श्री को मिला है, ओके। वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में 200% श्योरली बोल सकते हैं ये ये एग्जाम में पूछा जाएगा, ठीक है। चलिए 41 नंबर क्या है? Who has written a book title the Maverick Effect, ठीक है, तो ये किसका होगा? तो ये होगा हरीश मेहता का, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या होगा? 42 नंबर क्या क्वेश्चन क्या है? Who has written a book title Humany how the United States abandoned peace and reinvented war, ठीक है, तो ये किसका होगा? तो ये होगा सैमुअल मोहन का ये बुक है, ओके। चलिए नेक्स्ट 43 नंबर क्या होगा? Was written a book title Dangerous Earth, ठीक है, तो ये किसका होगा? तो ये होगा एलन प्रगार का, ठीक है।
चलिए next question and the last question of this session, who has recently launch a recently launch a book title, तो क्या बुक लॉन्च किया है? A new India selected writings 2014 to 2019 और 19, ठीक है। तो किसने रिलीज किया इस बुक को? तो ये भी रिलीज किया है एम वेंकैया नायडू जी ने, वेरी इंपॉर्टेंट है ये। तो चलिए यहाँ पर 44 जो books and authors से क्वेश्चन दिए, जो एकदम सितंबर का अपडेट है, जो अपकमिंग एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। एंड एग्जाम में ज़रूर देखेंगे, ठीक है, books and authors से एग्जाम पूछे जाते हैं एग्जाम में, ठीक है। तो चलिए अगर सेशन को अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर देना, चाहे मैं नए हो तो ज़रूर सब्सक्राइब करना, एक लाइक करना, कमेंट ज़रूर करना है, ठीक है। अगर वीडियो को देख रहे हो तो एक कॉमेंट ज़रूर कर देना, ठीक है। तो चलिए आज के लिए इतना ही, टाटा बाय बाय।